हेलो गाइज, मैं हूं Manish Verma और आप देख रहे हैं learn of techno. Dear friend, आज ही हमारा थ्योरी का सेशन है, फिटर थ्योरी का हम करेंगे, जिसमें हमारा मेजरमेंट है वो चल रहा है। तो इसमें आज हम जानेंगे मार्किंग टूल्स के बारे में और वीडियो को शुरू करते हैं। इससे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि हर शाम आठ बजे आपको मिलेगा एक नया वीडियो ओनली हमारे चैनल पर। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए क्लास को शुरू करते हैं। आज हम पढ़ेंगे मार्किंग टूल्स के बारे में। किसके बारे में? मार्किंग टूल, मेजरिंग टूल के बारे में। ठीक है डियर फ्रेंड, तो इसमें हमारा फर्स्ट क्या है? Divider. Divider क्या होता है, किस धातु का बनाया जाता है, कैसे इसका यूज करते हैं, कहाँ कहाँ पर ये प्रयोग में लिया जाता है। ठीक है, तो यह धातु की सतह पर वर्त चाप लगाने के लिए Divider का प्रयोग है वो किया जाता है। इससे धातु की सतह पर कोण भी बनाए जाते हैं तथा बांटे जाते हैं। Divider के द्वारा किसी भी रेखा को कई भागों में बांटा जाता है। इसे किसी भी साइज में खोलने के लिए स्टील रूल का प्रयोग है वो किया जाता है। यानी कि इसको, ये जो हमारा क्या है, ये Spring joint divider है हमारा, तो इसको क्या है कि यहाँ पर ये बीच की दूरी है, इसको खोलने के लिए क्या हम स्टील रूल का प्रयोग करते हैं, जहाँ से क्या है यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने माप का खोलना है। जैसे कि ये हमारा कितना है, दो तीन, ये जीरो एक दो और तीन, यानी कि तीस एम एम हमें अगर खोलना है तो तीस एम एम खोलना है तो क्या स्टील रूल पर इसको माप कर हम क्या है खोल सकते हैं। और उसके बाद क्या है कोई वर्त लगाना है या फिर कोई चाप वगैरह लगाना है वो इससे लगा सकते हैं। ठीक है, Divider है वो माइल्ड स्टील का बना होता है। इसकी दोनों दो टांगें होती हैं, इसके पॉइंट है वो सीधे व तेज होते हैं और केस हार्ड के होते हैं, क्योंकि माइल्ड स्टील को हार्ड व टेम्पर नहीं कर सकते हैं तो इसको क्या है केस हार्ड किया जाता है। अगर ये हाई कार्बन स्टील का बना होता तो इसको क्या है पॉइंट को हार्ड व टेम्पर किया होता। अब इसको केस हार्ड या हार्ड व टेम्पर क्यों किया जाता है, ताकि इसके पॉइंट वो घिस ना सके, क्योंकि जब हम बार बार किसी चीज़ को यूज करते हैं तो उसके क्या घिसने के चांस है वो ज़्यादा रहते हैं। तो इसलिए क्या इसको या तो हम केस हार्ड कर देते हैं या फिर अगर हाई कार्बन स्टील का बना हुआ होता है तो इसको क्या हम हार्ड व टेम्पर कर दिया जाता है। इसकी दो टांगें रिवेट या कील के द्वारा जुड़ी हुई होती है। यह क्या है कि ये जो यहाँ पर जो ये लगी हुई है, इस स्प्रिंग जॉइंट में क्या एक पिवट लगी होती है। अगर ये फ्रम जॉइंट टाइप होता तो उसमें क्या एक यहाँ पे रिवेट लगा होता। इसका साइज है वो रिवेट या कील के सेंटर से, केंद्र से वर्किंग पॉइंट तक की सीधी दूरी से लिया जाता है। यह आमतौर पर 150 मिलीमीटर या 6 इंच साइज में मिलते हैं। अब इसका जो साइज है वो कहाँ से लेते हैं, तो वो इसके जो रिवेट है उसके सेंटर से और वर्किंग पॉइंट, यानी कि ये जो हमारा पॉइंट है इसकी सीधी दूरी से लिया जाता है। ऐसे नहीं मापेंगे इसको, पहले ऐसे फिर ऐसे नहीं मापेंगे। इसके क्या है यहाँ से लेकर और यहाँ तक बिल्कुल सीधी दूरी जो होगी वो क्या होगी, इसकी सही माप होगा इसका। ठीक है, चलिए आगे देख लेते हैं। आगे इसमें क्या दिया हुआ है, इसके टाइप दिए हुए हैं। क्या बनावट के अनुसार Divider है वो मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। अब कौन से कौन से होते हैं, तो वो कौन से कौन से होते हैं हमारे, एक होता है From joint divider और दूसरा कौन सा होता है स्प्रिंग जॉइंट। अब From joint कौन सा होता है, स्प्रिंग जॉइंट कौन सा होता है, इसका भी यूज कहाँ कहाँ होता है वो भी देख लेते हैं। तो अभी क्या है, जैसे From joint divider है, अभी जो हमने ऊपर जो फिगर देखा था वो स्प्रिंग टाइप था। अभी From joint क्या है, इसमें क्या है, From joint divider में इस प्रकार के Divider की दो टांगें रिवेट या वाशर के द्वारा फिट रहती है। रिवेटिंग इस प्रकार की होती है कि दोनों टांगें हल्के हाथ के दबाव से कम या अधिक खोला जाता है। फ्रम Divider है वो, From joint divider है वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन से कौन से, टाइप ए, टाइप बी और टाइप सी, ये तीन प्रकार के दिए हैं। इनको क्या है कि यहाँ से रिवेट के द्वारा क्या इनको टाइट फिट किया होता है, इतना ज़्यादा भी टाइट नहीं होता है, यानी कि काम के अनुसार है वो इसको सही फिट होता है, क्योंकि अगर ज़्यादा टाइट होगा तो हमें खोलने में परेशानी होगी, टाइट कर बंद करने में परेशानी होगी। अगर ज़्यादा लूज होगा तो वो अपने आप ही क्या है बंद होने लग जाएगा। तो क्या ये सही है, वो रिवेट को क्या है सही साइज में क्या होता है रिवेट किया हुआ होता है, ठीक है। इसमें क्या है, जैसे अलग अलग टाइप के अनुसार इनमें क्या तीनों के नाम दे रखे हैं। जैसे क्या ए वाला कौन सा है, Simple From joint divider है, ये वाला फर्स्ट वाला। From joint wing divider, ये क्या है इसमें विंग लगा हुआ है, इसके साथ में खोल सकते हैं। और नेक्स्ट क्या है, needle point from joint divider, इसमें क्या है ये पॉइंट है, ये अलग से नीडल बनाई हुई है, तो ये नीडल क्या हम चेंज भी कर सकते हैं इनको। तो ये तीन अलग अलग टाइप के दिए हुए हैं। वैसे इनके सबका यूज है वो एक ही होता है, क्या वर्त या चाप लगाने के काम में आता है, यानी कि किसी ये सीधी रेखा है इसको क्या समांतर भा, समान भागों में डिवाइड करने के लिए क्या है हम Divider का यूज है वो करते हैं, ठीक है। स्प्रिंग जॉइंट और From joint दो टाइप के Divider होते हैं। अब सेकंड हमारा क्या है, स्प्रिंग जॉइंट है, ठीक है। तो यानी कि From joint क्या था, From joint में क्या था कि उसको रिवेट के द्वारा सीधा फिट किया होता था। अब स्प्रिंग जॉइंट में क्या है, एक स्प्रिंग के द्वारा इसको क्या फिट कर देंगे, तो इसमें क्या खोलने और बंद करने में क्या है हमें आसानी रहेगी, क्योंकि स्प्रिंग के प्रेशर से क्या हम इसको कम या ज़्यादा इसके कर सकते हैं। अब स्प्रिंग जॉइंट में क्या दिया हुआ है, तो स्प्रिंग जॉइंट में हमें दिया हुआ है स्प्रिंग जॉइंट Divider. इस प्रकार के Divider की दो टांगें एक कील पर स्प्रिंग द्वारा फिट रहती है। इसकी कील के नीचे एक स्क्रू रोड भी लगी होती है जिसको पिवट कहते हैं। इसमें एक स्प्लिट नट लगा होता है जिसकी सहायता से इसे किसी भी माप पर एडजस्ट किया जा सकता है। यानी कि इसको क्या है कि एक स्प्लिट नट के द्वारा इसको क्या है कम या ज़्यादा इसके साइज को कर सकते हैं। From joint divider की अपेक्षा इसे आसानी से खोला जाता है तथा इसके ऊपर पकड़ने के लिए स्प्रिंग पर एक नलिंग की हुई छोटी सी रोड लगी होती है, जिससे क्या इसको पकड़ कर क्या हम घुमा सकते हैं, यूज कर सकते हैं। जिसके एक सिरे पर चूड़ी कटी होती है, यह चूड़ी कटा भाग है वो स्प्रिंग में फिट रहता है। रोड के इस रोड के द्वारा इससे चाप इत्यादि लगाई जाती है। यानी कि जो ऊपर जो स्प्रिंग के ऊपर जो रोड लगी होती है उसके द्वारा क्या इसमें चाप वगैरह क्या हम लगा सकते हैं। चलिए फिगर में देख लेते हैं, थोड़ा आराम से समझ में आ जाएगा। ये कौन सी रोड की बात की जा रही है, जो सबसे ऊपर जो लगी हुई है इस रोड की बात हो रही है, ठीक है। ये क्या है, इसमें चूड़ी कटी हुई होती है, यहाँ पर ये इसमें फिट हो गई। ये क्या हमारा स्प्रिंग लगा हुआ है, ये यहाँ पे बीच में क्या है, ये पिवट लगी हुई है, तो ये स्प्रिंग क्या है, इसको क्या है यहाँ पे टाइट किए हुए है। इधर क्या है हमारा स्क्रू और नट लगा हुआ है, तो इसके द्वारा क्या हम इसको कम या ज्यादा खोल सकते हैं, ठीक है। ये हमने नॉर्मली देखा भी होगा, जैसे यूज करते हैं ज्योमेट्री बॉक्स में भी आता है ये Divider जो होता है। जैसे हमारा जो प्रकार होता है सेम उसी प्रकार होता है। प्रकार में क्या होता है, एक साइड में हम पेंसिल यूज करते हैं और इसमें क्या होती है दोनों साइड वो जो इसकी होती है आगे से वो नुकीली होती है, ठीक है। सेम जैसे प्रकार का भी क्या काम होता है कि वर्त या चाप लगाने के काम में आता है, तो सेम Divider का प्रयोग भी क्या होता है, धातु की सतह पर क्या होता है, वर्त या चाप लगाने के काम में आता है, ठीक है। नेक्स्ट है इसमें Inside caliper और आउटसाइड Caliper के चित्र बनाकर इनके प्रयोग लिखो। अब जैसे Divider था सेम उसी प्रकार कौन क्या होते हैं, Inside caliper और आउटसाइड Caliper होते हैं। अब इनसाइड और आउटसाइड Caliper होते हैं तो इन दोनों का यूज भी क्या होता है, अलग अलग होता है। लेकिन इनसाइड और आउटसाइड Caliper का यूज हम किसके लिए करेंगे, मार्किंग या चाप लगाने के लिए नहीं करते हैं। इसका प्रयोग हम करते हैं किसी साइज को चेक करने के लिए। यानी कि ये जो Caliper जो होते हैं, आउटसाइड Caliper, Inside caliper, ये क्या होते हैं, ये इनडायरेक्ट Measuring tools होते हैं। इनडायरेक्ट Measuring tools यानी कि यानी कि इनके द्वारा क्या हम डायरेक्ट किसी चीज का माप वो नहीं ले सकते, किसी दूसरे माध्यम के द्वारा क्या है हम माप को ले सकते हैं। यानी कि पहले इनके द्वारा क्या करेंगे, हम चेक करेंगे, उसके बाद हमें क्या स्टील रूल या वर्नियर Caliper के ऊपर इसके माप को हमें चेक करना पड़ेगा कि कितना हमारा खुला हुआ है। तो यानी कि ये कौन सा टूल हो गया, तो ये हमारा इनडायरेक्ट Measuring tools हो गया। अब डायरेक्ट Measuring tools, जैसे कि हमने पढ़े थे कि कौन से कौन से Measuring tools होते हैं, डायरेक्ट होते हैं, इनडायरेक्ट होते हैं और कंपैरिजन, तीन टाइप से हम माप ले सकते हैं। डायरेक्ट Measuring tools में क्या होता है कि डायरेक्ट Measuring tools में हम सीधा क्या होता है वर्नियर Caliper या स्टील रूल, माइक्रोमीटर आदि के द्वारा सीधा माप लेते हैं। इनडायरेक्ट में क्या होता है, इनडायरेक्ट में किसी दूसरे माध्यम के द्वारा हमें माप लेनी होती है। और लास्ट हमारा जो रहता है कंपेरिजन, तो कंपैरिजन क्या होता है, तुलनात्मक, यानी कि कंपैरिजन किसी से कंपैरिजन करना, किसी के बराबरी करना कि ये इसके समान है कि नहीं है, ये इसकी तुलना में बराबर है कि नहीं है, तो वो कौन सी हो गई, कंपैरिजन हो गई, ठीक है। तीन प्रकार की हमारी माप होती है। तो हमारा जो आउटसाइड और इनसाइड जो Caliper जो आते हैं वो किसमें आते हैं, वो आते हैं इनडायरेक्ट Measuring tools में, ठीक है। इनडायरेक्ट Measuring tools में हमारे क्या आते हैं, आउटसाइड और Inside caliper आते हैं। अब आउटसाइड Caliper का यूज कहाँ होता है, आउटसाइड Caliper का यूज होगा बाहरी मापों के लिए। आउट का मतलब बाहर, तो आउटसाइड Caliper का यूज हम कहाँ करेंगे, बाहरी माप लेने के लिए। और Inside caliper का यूज हम कहाँ करेंगे, इनसाइड का मतलब हो गया अंदर, तो Inside caliper का यूज कहाँ करेंगे, अंदरूनी माप लेने के लिए Inside caliper का यूज करेंगे।
अब ये ऊपर वाले दो, ये कौन सा है? Spring joint outside caliper, ये कौन सा है? From joint outside caliper. अब इसको हम कैसे पहचान सकते हैं कि ये स्प्रिंग जॉइंट है, ये हमारा फर्म जॉइंट है। तो इसमें पहचानने के लिए क्या है, इसमें बिल्कुल आसान है। अब स्प्रिंग जॉइंट में आप हम देख सकते हैं कि ऊपर क्या है, इसमें स्प्रिंग लगा हुआ है यहाँ पर, और ये क्या हुआ है, स्क्रू और रोड के द्वारा, नट के द्वारा क्या है, इसको कम या ज्यादा हम खोल सकते हैं। और जो फर्म जॉइंट है इसमें क्या है, यहाँ पर रिवेट है वो फिक्स की हुई होती है। तो ये कौन सा हो गया, ये स्प्रिंग जॉइंट हो गया, ये हमारा फर्म जॉइंट हो गया। जैसे Divider की तरह समान होते हैं, ये स्प्रिंग जॉइंट है आउटसाइड Caliper है, ये क्या है From joint outside caliper है। अब नेक्स्ट क्या है, Inside caliper है। तो Inside caliper में भी सेम क्या है, ऐसे ही है। अब Inside caliper में क्या है, Inside caliper में भी दोनों में सेम कंडीशन है। इसमें क्या है, ये स्प्रिंग जॉइंट है और ये क्या कौन सा है, फर्म जॉइंट है। अब इसको कैसे पता लगा सकते हैं कि इसके ऊपर क्या स्प्रिंग और रोड लगी हुई है और इसमें क्या है, सीधा रिवेट के द्वारा इसको फिट किया हुआ है। Inside caliper ये कौन सा है, स्प्रिंग जॉइंट Inside caliper, ये कौन सा है, From joint inside caliper, ठीक है। इनका यूज कहाँ करते हैं, तो Inside caliper का यूज अंदरूनी माप लेने के लिए, Outside caliper का यूज है वो हम बाहरी माप लेने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। और Inside caliper और Outside caliper दोनों ही क्या है, हमारे इनडायरेक्ट Measuring tools है। इनका यूज है वो आगे दिया हुआ है, तो इसमें देख लेते हैं यूज में क्या लिखा हुआ है। Outside caliper का प्रयोग किसी भी जॉब का बाहरी माप चेक करने के लिए किया जाता है, जैसे लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, ऊंचाई, बाहरी व्यास इत्यादि। इसके द्वारा अप्रत्यक्ष माप मापा जाता है। अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट, ठीक है, अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट, प्रत्यक्ष यानी कि डायरेक्ट माप, ठीक है। तो इसका प्रयोग है वो Outside caliper का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, जैसे किसी की लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, ऊंचाई या बाहरी व्यास आदि मापना हो तो इसके लिए क्या हम Outside caliper का यूज है वो करते हैं, ठीक है। Inside caliper का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, तो इसका प्रयोग जॉब के अंदर के साइज मापने के लिए किया जाता है। इन इनसाइड, इनसाइड का मतलब अंदर हो गया और आउटसाइड का मतलब बाहर ही हो गया, ठीक है। याद रखने के लिए नॉर्मली याद रह जाएगा। अब आउटसाइड और Inside caliper वो दो प्रकार के होते हैं, स्प्रिंग जॉइंट और फर्म जॉइंट होते हैं, ठीक है। अब Inside caliper में आगे क्या दिया हुआ है, तो इसमें दिया हुआ कि जैसे अंदरूनी स्लोट या ग्रो की चौड़ाई, सुराख के अंदरूनी व्यास इत्यादि मापने के लिए किया जाता है। यह भी एक अप्रत्यक्ष यानी कि इनडायरेक्ट मेजरमेंट औजार है, इनडायरेक्ट Measuring tools है। कौन सा, Inside caliper भी, ठीक है। इन दोनों के द्वारा ब्रिटिश प्रणाली में एक बटे चौसठ इंच और मीट्रिक प्रणाली में एक बटे दो मिलीमीटर की शुद्धता में माप मापे जाते हैं। अब इनकी शुद्धता है वो एक बटे दो मिलीमीटर या एक बटे चौसठ इंच हमें याद रखने की आवश्यकता नहीं है, ये इसमें दिया हुआ है। लेकिन इनकी जो शुद्धता जो डिपेंड करती है वो हमारे उस इनडायरेक्ट टूल के ऊपर डिपेंड करती है जिस टूल के द्वारा हम माप ले रहे हैं। जैसे हम अगर वर्नियर Caliper के द्वारा माप रहे हैं तो हम इसको 0.02 की एक्यूरेसी में भी क्या कर सकते हैं, 0.02 mm की एक्यूरेसी में भी खोल सकते हैं। अगर हम माइक्रोमीटर पे यूज कर रहे हैं तो जीरो एक मिलीमीटर की एक्यूरेसी में खोल सकते हैं। अगर हम वर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर पर यूज कर रहे हैं तो हम क्या इसको जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक मिलीमीटर की एक्यूरेसी में भी इससे माप ले सकते हैं। तो इसकी शुद्धता जो डिपेंड करेगी वो हमारा जो हमारा इनडायरेक्ट जो मेजरिंग टूल है जिसके द्वारा हम माप ले रहे हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है कि उसकी जो एक्यूरेसी होगी उसी के हिसाब क्या है इसकी एक्यूरेसी डिपेंड करती है। यहाँ पर ये एक बटे दो इंच या सॉरी एक बटे चौसठ इंच या एक बटे दो मिलीमीटर दिया हुआ है। अगर नॉर्मली आ जाता है, आपको पूछ लिया जाता है कि Inside caliper या Outside caliper की जो एक्यूरेसी होती है, लीस्ट काउंट होता है वो कितना होता है, इनकी शुद्धता कितनी होती है, तो एक बटे दो मिलीमीटर हम कर सकते हैं नॉर्मली। अगर वहां पर टूल का नाम दिया हुआ है और पूछ ले कि सबसे ज्यादा एक्यूरेट है वो किसके द्वारा माप सकते हैं, उसमें दिया हुआ है कौन सा कौन सा दिया हुआ है, हमारा स्टील रूल दिया हुआ है, वर्नियर Caliper दिया हुआ है, सॉरी इरेज कर देता हूं मैं इसको थोड़ा, स्टील रूल दिया हुआ है, वर्नियर Caliper दिया हुआ है, वर्नियर Caliper दिया हुआ है और माइक्रोमीटर दिया हुआ है, और थर्ड में फोर्थ में क्या दिया हुआ है, इसमें से कोई नहीं। ठीक है, तो अगर इससे पूछ ले कि सबसे ज्यादा एक्यूरेट में किसके द्वारा माप सकते हैं, इनसाइड या Outside caliper द्वारा, तो कौन सा हमारा ऑप्शन आएगा, माइक्रोमीटर आएगा, क्योंकि माइक्रोमीटर से हम क्या है जीरो पॉइंट जीरो एक एम एम की शुद्धता में या फिर जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक एम एम की शुद्धता में माप ले सकते हैं। अब ये वर्नियर आउटसाइड माइक्रोमीटर होता है जिससे क्या हम जीरो पॉइंट जीरो जीरो एक एम एम की शुद्धता में क्या होता है माप ले सकते हैं। ये हमारे जो आगे जो टूल्स आएंगे वर्नियर Caliper माइक्रोमीटर, वहां पर आपको सही से समझ आ जाएगा, तो ज़्यादा चिंता करने वाली बात नहीं है, टेंशन मत लीजिए ज़्यादा। बस जितना आपको पढ़ाया जा रहा है उसको एक कनेक्ट हो के, दिल से कनेक्ट हो के आप पढ़ते चलिए, आपको बिल्कुल आसानी से सारा कुछ है वो याद होता जाएगा। ठीक है डियर फ्रेंड, चलिए आगे देख लेते हैं, इसमें अगर कुछ बचा हुआ है इसी का पार्ट तो आगे देख लेते हैं। आगे इसमें क्या दिया हुआ है, आगे इसमें दिया हुआ है Outside caliper. अब Inside caliper का पढ़ लिया था, अब क्या है Outside caliper. तो Outside caliper में क्या दिया हुआ, नाम के अनुसार ही इसका काम है। इसके द्वारा जॉब के बाहरी माप मापे जाते हैं, जैसे लंबाई, चौड़ाई, मोटाई, व्यास आदि। यह भी माइल्ड स्टील का बनाया जाता है और वर्किंग पॉइंट को केस हार्ड किया जाता है। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, माइल्ड स्टील को हार्ड एवं टेम्पर नहीं कर सकते हैं, तो उसको क्या है केस हार्ड किया जाता है। अगर ये हाई कार्बन स्टील का बना हुआ होता तो इसको क्या हार्ड एवं टेम्पर किया जाता है इसके वर्किंग पॉइंट को। ठीक है, अब इनके वर्किंग पॉइंट को हार्ड एवं टेम्पर या केस हार्ड क्यों किया जाता है, तो इसके वर्किंग पॉइंट को क्या घिसने से बचाने के लिए हम क्या इसको हार्ड करते हैं। ठीक है, इसकी दोनों टांगें वो अर्धगोलाई में अंदर की तरफ मुड़ी हुई होती है और दोनों टांगों को रिवेट या स्प्रिंग व कील के द्वारा जोड़ दिया जाता है। अब जब Outside caliper होता है, Outside caliper की दोनों टांगें हैं वो क्या होता है अंदर की ओर मुड़ी हुई होती है इसे। ठीक है, आउटसाइड जो हमारा Caliper होगा उसकी क्या है, दोनों टांगे अंदर की ओर मुड़ी हुई होगी, तभी वो इसके बीच में हम बाहर की माप माप सकते हैं ना। और Inside caliper में क्या होगा, दोनों टांगे वो बाहर की ओर निकली हुई होगी। तो क्या है इसके अंदर क्या है, जैसे कोई ये कोई होल है तो इसके अंदर की माप हम क्या है Inside caliper से ले सकते हैं, क्योंकि इसकी दोनों टांगे क्या है बाहर की तरफ निकली हुई है, तो ये इधर टच हो जाएगी, ये इधर टच हो जाएगी। और Outside caliper की दोनों टांगे होती है वो क्या होती है, अंदर की ओर मुड़ी हुई होती है। तो यानी कि इसका जो हमें माप लेना है तो क्या करेंगे, ये एक टांग इधर लग गई और एक टांग इसकी क्या है इधर हो गई, तो क्या है इससे दोनों टांगे क्या है बाहर की तरफ हमारी टच हो जाएगी। तो क्या है इससे क्या हम आउटसाइड माप वो ले सकते हैं, यानी कि Outside caliper की दोनों टांगें वो अंदर की ओर मुड़ी होती है और Inside caliper की दोनों टांगें वो हमारी बाहर की ओर मुड़ी हुई होती है। ठीक है, नेक्स्ट इसमें दिया हुआ है इसका साइज है वो रिवेट या कील के सेंटर से वर्किंग पॉइंट तक मापा जाता है। अभी इसका जो साइज होता है वो क्या कहाँ से मापा जाता है, तो वो रिवेट के साइज कील के सेंटर से, रिवेट या कील के सेंटर से वर्किंग पॉइंट तक की सीधी दूरी से मापा जाता है। जैसे Divider का माप लिया जाता है सेम उसी प्रकार लिया जाता है। यह भी क्या है 150 मिलीमीटर, 200 या 300 मिलीमीटर साइज में उपलब्ध होते हैं। बनावट के अनुसार ये दो प्रकार के होते हैं, कौन से कौन से, फ्रम जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट, दो प्रकार के होते हैं जो हमने क्या ऊपर देखे थे। चलिए एक बार ऊपर फिर से देख लेते हैं, जिसमें आपको साइज भी बता देते हैं। अब फ्रम जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट दो प्रकार के यहाँ पर हमें क्या है दिए हुए हैं, कौन से कौन से हैं। अब जैसे कि फ्रम जॉइंट कौन सा है, इसमें ये दोनों क्या है फ्रम जॉइंट है, ये दोनों क्या है स्प्रिंग जॉइंट है हमारे। ठीक है, तो इसमें क्या है फ्रम जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट दोनों प्रकार के दिए हुए हैं, दो ये प्रकार के होते हैं, कौन से कौन से, फ्रम जॉइंट और स्प्रिंग जॉइंट टाइप। अब इनका साइज कहाँ से लिया जाता है, तो इनका साइज है वो सेम Divider की तरह लिया जाता है, रिवेट या कील के सेंटर से, इसके सेंटर से और वर्किंग पॉइंट, यहाँ ये जो हमारा वर्किंग पॉइंट है इसकी सीधी दूरी से क्या है इसका माप लिया जाता है। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की क्या है सीधी दूरी से इसका माप लिया जाता है। ठीक है, यहाँ से नीचे तक की सीधी दूरी से क्या इसका माप लिया जाता है। और ये Outside caliper है तो इसकी क्या दोनों टांगें हमारी अंदर की ओर मुड़ी हुई है, तो ये बाहर की मापे ले माप सकता है। और Inside caliper की क्या है, दोनों टांगें वो बाहर की तरफ निकली हुई है। ठीक है, Outside caliper की दोनों टांगें अंदर की ओर मुड़ी हुई है और इनकी क्या है बाहर की तरफ निकली हुई है। Inside caliper की क्या ये अंदर की माप वो ले सकते हैं। इसका साइज भी क्या है रिवेट के सेंटर से वर्किंग पॉइंट तक की सीधी दूरी से यहां तक लिया जाता है, वो इसका क्या होता है साइज होता है। ठीक है, तो आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और याद रखिए हर शाम 8 बजे आपको मिलेगा एक नया वीडियो ओनली हमारे चैनल पर। और अगर आपको किसी प्रकार का डाउट रहता है तो आपको डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिए हुए हैं टेलीग्राम इंस्टा के, हमें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर कॉन्टैक्ट नंबर दिए हुए हैं उस पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, आपके डाउट सॉल्यूशन है वो कर दिए जाएंगे। ठीक है, thanks for watching and bye bye.